हर इंसान की जिंदगी का एक हिस्सा ऐसा जरूर होता है जिसके तार भले ही बीते हुए कल के साथ जुड़े हों, लेकिन आज भी उसे याद करके पछतावे के अलावा कुछ महसूस नहीं होता। इस खास रिपोर्ट में हम आपको बॉलीवुड की धक धक गर्ल madhuri dixit की जिंदगी के उस हिस्से से रूबरू करवाने जा रहे हैं जिसका पछतावा उम्र के इस पड़ाव पर पहुंचकर भी माधुरी को है। जैसा कि आप सब जानते हैं, माधुरी हिंदी सिनेमा जगत की मोस्ट टैलेंटेड एक्ट्रेसेस में से एक हैं। अपने फिल्मी करियर में उन्होंने एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी। कई फिल्मों में वो रानी लक्ष्मीबाई की तरह विलन से लड़ती दिखाई पड़ी। कई फिल्मों में उन्होंने कॉमेडी रोल प्ले किए, तो वहीं कई बार पर्दे पर माधुरी बोल्ड भी हुई। ऐसे में अगर उनके पर्दे पर दिए गए बोल्ड सीन्स पर चर्चा करें तो एक फिल्म ऐसी है जिसे खुद माधुरी कभी याद नहीं करना चाहेंगी। हम यहाँ बात कर रहे हैं फिल्म दयावान की, जिसमें माधुरी के साथ दिवंगत एक्टर vinod khanna नजर आए थे। इस फिल्म के साथ एक विवादित किस्सा जुड़ा है। vinod khanna को लेकर ये हमेशा कहा जाता है कि फिल्मों में रोमांटिक सीन्स करते हुए वो इतने बेकाबू हो जाते थे कि उनको संभालना मुश्किल होता था। ऐसे में फिल्म दयावान के दौरान madhuri dixit के साथ इंटीमेट सीन करते हुए विनोद इतने बेकाबू हो गए कि माधुरी की हालत उन्होंने बुरी कर दी। फिल्म रिलीज के बाद इस सीन के लिए माधुरी की खूब आलोचना हुई। vinod khanna के साथ ऐसे सीन पर माधुरी को आज भी पछतावा है। बता दें आपको, फिल्म रिलीजिंग के बाद उन्होंने कॉन्फ्रेंस करके डायरेक्टर और vinod khanna दोनों पर ढेर सारे इल्जाम लगाए। गौर हो कि माधुरी vinod khanna से उम्र में 21 साल छोटी थी। ऐसे में उनके सीन्स पर लोग काफी भड़के। next9news से मेघा की रिपोर्ट।